Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
आज पूरा देश कोरोना के दूसरी लहर का सामना कर रहा है। बड़े राज्य दिल्ली, महाराष्ट्र हो या छोटे राज्य Bihar, Jharkhand, कोरोना ने सबको जैसे लाचार बना रखा है। सभी राज्यों के अस्पताल ऑक्सीजन की कमी झेल रहे हैं, तो वहीं बढ़ते संक्रमण के बीच बिहार और Jharkhand की चिंता बढ़ गई है। बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कोरोना के हालातों, इसकी तैयारियों और ऑक्सीजन की कमी जैसे मुद्दों पर उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक की, जिसमें सरकारी से लेकर निजी अस्पतालों में ऑक्सीजन उपलब्ध कराने की बात कही गई। Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ऑक्सीजन की नहीं बल्कि ऑक्सीजन सिलेंडर और दूसरे चिकित्सा सामग्रियों की कमी पर विशेष चिंता जाहिर की है। वहीं बात बिहार की करें तो यहां पिछले कुछ दिनों से संक्रमण के आंकड़े 12,000 के करीब दर्ज किए जा रहे हैं। बिहार में कोरोना वायरस संक्रमण के कारण पिछले 24 घंटों में 67 और मरीजों की मौत हो गई। बिहार में फिलहाल रात 9 बजे से सुबह 5 बजे तक नाइट कर्फ्यू लगाया गया है। 15 मई तक सभी स्कूल कॉलेजों को बंद रखने का फैसला भी लिया गया है और कुछ पाबंदियों के साथ कुल मिलाकर बिहार का नज़ारा मिनी लॉकडाउन जैसा बना हुआ है। हालांकि मौजूदा स्थिति को देखते हुए पाबंदियां बढ़ाए जाने की चिंता लोगों को सता रही है। वहीं Jharkhand की बात करें तो Jharkhand में पिछले 24 घंटों में 5,541 नए पॉजिटिव मामले सामने आए हैं और 124 लोगों की मौत हो गई। रांची में सबसे ज्यादा 1,686 पॉजिटिव मिले हैं। बता दें कि फिलहाल पूरे Jharkhand में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह चल रहा है, जिसमें कई पाबंदियां लगाई गई हैं। मौजूदा हालात को देखते हुए इन पाबंदियों को बढ़ाए जाने की चिंता Jharkhand में भी लोगों को सताने लगी है। आइए अब पूरे भारत की बात करते हैं। पूरे भारत में पिछले 24 घंटों में कोरोना के मामलों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी देखी गई है। देश भर में पिछले 24 घंटे में कोरोना संक्रमण के 3,23,144 नए मामले सामने आने के बाद कुल पॉजिटिव मामलों की संख्या 1,76,36,307 हो चुकी है। वहीं 2,771 नई मौतों के बाद कुल मौतों की संख्या 1,97,894 हो गई है। इधर पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की भतीजी और कांग्रेस नेता करुणा शुक्ला कोरोना से जंग हार गई है। सोमवार देर रात रायपुर के रामकृष्ण अस्पताल में उन्होंने आखिरी सांस ली। वहीं ऑक्सीजन की सबसे ज्यादा मार राजधानी दिल्ली झेल रही है, जहां पिछले 24 घंटे में कोरोना से 380 लोगों ने अपनी जान गंवा दी है। साथ ही साथ 20,201 नए मामले भी दर्ज किए गए हैं। वहीं संक्रमण से बुरी तरह प्रभावित महाराष्ट्र में 24 घंटे में कोरोना के 48,700 नए मामले सामने आए हैं।
इसी के साथ Prabhat Khabar आप सभी से अपील करता है कि कोरोना के दूसरी लहर का बिना डरे सामना करें। मास्क, सैनिटाइजर, सोशल डिस्टेंसिंग जैसे ज़रूरी नियमों का ज़रूर पालन करें। इसी के साथ अपने और अपने परिवार वालों और दोस्तों को भी सेफ रखें।
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।